हे गाइस, आज के वीडियो पे हम डिस्कशन करने वाले हैं Chhattisgarh के कुर्मी कम्युनिटी के सांसद के बारे में। तो यह वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होगी, इसलिए वीडियो को फुल्ली वॉच कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूले और हमारे इस चैनल पर नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में वो बेल आइकन वाला बटन है ना, उसे भी प्रेस करके रख ले, क्योंकि हमारे इस चैनल पर आप लोगों को कुर्मी कम्युनिटी से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी मिलती रहती है। तो भाइयों, Chhattisgarh के कुर्मी कम्युनिटी के सांसद को जानने से पहले हम छत्तीसगढ़ में कुर्मी समुदाय की थोड़ी बहुत विस्तृत जानकारी लेते चले। जैसे हम बात करें कि छत्तीसगढ़ में हमारी उपजातियां कितनी है और छत्तीसगढ़ में हमारे मुख्यमंत्री कितने बने हैं, राज्यपाल कितने बने हैं, छत्तीसगढ़ में हमारा कुर्मी समुदाय का टोटल पॉपुलेशन कितना है और छत्तीसगढ़ में हमारा अनुपात कितना है, भागीदारी कितनी है और हमारा वर्चस्व कैसा है। तो इन सभी चीजों की जानकारी और साथ में कुर्मी कम्युनिटी के सांसद की भी जानकारी आप लोगों को मिलती रहेगी। तो वीडियो को फुल्ली अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि छत्तीसगढ़ भारत का एक अभिन्न राज्य है और रेवेन्यू के नजरिए से हम बात करें ना, तब पर भी छत्तीसगढ़ भारत को बहुत सारी रेवेन्यू देती है, क्योंकि छत्तीसगढ़ जो है ना वो इंडस्ट्रियल एरिया है। यहाँ बहुत सारी कल कारखानाएं हैं जिससे केंद्र सरकार बहुत सारी माल बटोरते हैं। छत्तीसगढ़ मेनली बहुत प्रसिद्ध है तो अपने कल्चर के प्रति। छत्तीसगढ़ एक कल्चरिक स्टेट है और इनका बहुत बढ़िया कल्चर है भाई। और छत्तीसगढ़ में ना हरियाली भी बहुत है, वन क्षेत्र भी है। तो छत्तीसगढ़ पर मैंने एक वीडियो भी बनाई हुई है, हमारी जो उपजाति है उसमें मैंने छत्तीसगढ़ को थोड़ा सा डिस्क्राइब भी किया हुआ है और हमारी छत्तीसगढ़ में कितनी उपजातियां हैं उनकी भी जानकारी आपको बताई हुई है। तो जो भी भाई हमारे उस वीडियो को नहीं देखे हैं कि छत्तीसगढ़ के हमारे कुर्मी समुदाय की उपजाति कौन कौन से हैं और कितने हैं, तो उस वीडियो को जाके देख लीजिएगा, या उस वीडियो को मैं आई बटन में दे दूंगा, वहां से भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में हमारे 24 उपजातियां हैं, पर इन 24 उपजातियों में ना कोई भेदभाव नहीं है। आपस में शादी विवाह का कल्चर है और ये लोग आपस में शादी विवाह भी करते हैं और इनका संबंध एक दूसरे से स्थापित है। तो छत्तीसगढ़ वाला वह उपजाति पर वह वीडियो जाके देख लीजिएगा भाइयों कि हमारी उपजातियां कौन कौन से हैं। दोस्तों, दुर्भाग्य यह है ना कि 70 साल के इतिहास में 70-75 साल हो गए छत्तीसगढ़ में हमें अपना मुख्यमंत्री बनाने में। दोस्तों, इस 75 साल में ना पहला मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ से हमारे बने हैं, अभी जो वर्तमान सीएम है हमारे भूपेश बघेल जी। बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है क्योंकि भागीदारी भी लगभग लगभग हमारी वहाँ अच्छी स्थिति में है।
Chhattisgarh से हमारे एक राज्यपाल भी निकले हैं, रमेश भाई, भारतीय जनता पार्टी के बहुत बड़े नेता हैं, 5-6 टर्म 7 टर्म से सांसद भी रहे हैं और अभी फिलहाल वो राज्यपाल की भूमिका निभा रहे हैं। Chhattisgarh में हमारी पॉपुलेशन की बात करें तो 2011 के सेंसस रिपोर्ट के अनुसार हम वहाँ 2.5 करोड़ से अप्रोक्स थे और अभी वर्तमान स्थिति में हम बात करें तो 3.5 करोड़ जैसी हमारी वहाँ जनसंख्या हो चुकी है। पूरे प्रदेश में हमारी कुर्मी कम्युनिटी की भागीदारी की बात करें तो 22% है और जानते ही है कि पूरे प्रदेश में 22% कितना मायने रखता है। पर भाइयों 22% होने के बावजूद भी दुर्भाग्य हमारा ये था कि 75 साल लगे यहाँ हमारे अपने मुख्यमंत्री बनाने में। कांग्रेस से अभी हमारे बहुत कुर्मी समुदाय के बहुत फेमस लीडर हैं, अमीर आदमी के लिस्ट में भी हैं, भूपेश बघेल जी यहाँ के हमारे वर्तमान सीएम हैं। पर भाइयों आप देख लीजिए इन भारतीय जनता पार्टियों का चुतियप्पा का है या फिर माइंडसेट, डर्टी माइंडसेट। आप सभी को पता है कि Chhattisgarh में ना हमारे कम्युनिटी बहुत यूनाइट है और एक दूसरे पर अपने कम्युनिटी के नेता हो या प्रतिपक्ष के नेता हो उन पे टीका टिप्पणी नहीं करते हैं। यही टीका टिप्पणी नहीं करने के कारणवश आप देखे होंगे कि वहां हमारे Chhattisgarh के कुर्मी ना बहुत यूनाइट हैं, चाहे वो कोई भी दल के हो, एक साथ एक मंच पे बैठते हैं। हमारे Chhattisgarh में कुर्मी अखिल भारतीय कुर्मी क्षत्रिय महासभा का कार्यक्रम भी होता है तो सभी नेता आपस में बैठते हैं और अच्छा ट्यूनिंग है। और इसी ट्यूनिंग को बिगाड़ने के लिए यह भारतीय जनता पार्टी वाले ये चूतिए लोग हमारे भूपेश बघेल के विपक्ष में नेता प्रतिपक्ष किन्हें बनाते हैं, आप इनका माइंडसेट समझ सकते हैं। पहले नेता प्रतिपक्ष बनाए इन्होंने, भारतीय जनता पार्टी वालों ने, माइंडसेट देख लीजिए इन्हें, धर्मलाल कौशिक जी को। आपको पता है कि धर्मलाल कौशिक जो है वो हमारे ही कम्युनिटी से है, उनको नेता प्रतिपक्ष बनाए ताकि टीका टिप्पणी हो, लड़ाई लड़े। दूसरा बनाए जो अभी वर्तमान है, नारायण चंदेल जी, अभी भारतीय जनता पार्टी के Chhattisgarh के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं और अखिल भारतीय कुर्मी क्षत्रिय समाज के कार्यक्रम में भी शिरकत देते रहते हैं। हालांकि तो सभी जाते हैं, पर आप ये सोच लीजिए भाई कि एक कुर्मी से लड़ने के लिए नेता प्रतिपक्ष किनको बनाया गया है, कुर्मी को ही। बताओ भाई, 70 साल, चाहे वो बीजेपी हो या कांग्रेस हो, 70 साल तक भाई यही राजपूत या कोई अदर कास्ट लंद फंद। आज भाई यही समझ में नहीं आता है कि आपने रमन सिंह के नेतृत्व में चुनाव लड़ा, रमन सिंह के नेतृत्व में इन लोगों ने चुनाव लड़ा ना भाई, हार गए हो। तो रमन सिंह को अभी नेता प्रतिपक्ष बनाओ ना, उनको प्रदेश अध्यक्ष बनाओ ना, अभी कुर्मी की याद क्यों आ रही है तुम्हें?
ये है भाई भारतीय जनता पार्टी की चुतियप्पा। भाई भारतीय जनता पार्टी ने ना हमारा चुतियप्पा तो काट ही रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की डर्टी पॉलिटिक्स भी हम कह ही सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मैं ज्यादा पॉलिटिक्स पे नहीं जा रहा हूँ, हम अभी छत्तीसगढ़ से ही रिलेटेड रह रहे हैं। दोस्तों अपना छत्तीसगढ़ में ना हमारा राजस्वी शासन रहा है। छत्तीसगढ़ में हम लोग 1854 तक अखिल भारतीय कुर्मी क्षत्रिय सभा ने, अखिल भारतीय कुर्मी क्षत्रिय समाज ने एक छत्र शासन किया। यहाँ हमारे बहुत सारे राजवंश रहे, चाहे वो हमारे रघुजी राजे भोसले की बात कर ले, छत्तीसगढ़ का प्रभार शिवाजी महाराज ने इन्हें ही दिया हुआ था। शिवाजी महाराज तो थे ही, बघेल वंश थे, चंदेल वंश थे, और ये अपना दक्षिण कोस में ना 1854 तक, ये अपना दक्षिण कोसल में 1854 तक कुर्मी क्षत्रिय समाज का ही आधिपत्य रहा, सत्ता रहा और ये लोग काबिज रहे। और आज उसके विपरीत हमारी स्थिति है, क्योंकि 70-75 साल लग गए हमें एक मुख्यमंत्री बनाने में। दोस्तों आप सभी को महारानी दुर्गावती चंदेल जी के बारे में पता ही होगा। इन्होंने ना छत्तीसगढ़ में 15 साल तक एक छत्र राज किया और ऐतिहासिक राज किया। इनका जो वह युद्ध है जबलपुर वाला ऐतिहासिक युद्ध, उनके बारे में भी आप लोग जानते होंगे, और यदि नहीं जानते होंगे तो हमें कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर कीजिएगा। मैं इस पे महारानी दुर्गावती और इनके जबलपुर वाली ऐतिहासिक युद्ध पर एक अलग सेपरेट वीडियो बना दूंगा। भाइयों बहुत ऐतिहासिक युद्ध था वो। फिलहाल दोस्तों वीडियो शायद लंबी बन रही होगी। हम अपने छत्तीसगढ़ के मेन टॉपिक जो हमारी थी, छत्तीसगढ़ के हमारे कुर्मी सांसद कितने हैं और कौन है। दोस्तों आप सभी को पता है, आप लोगों को पता है कि छत्तीसगढ़ में ना टोटल लोकसभा सीटें कितनी है? 11। और इन 11 लोकसभा सीटों में 5 सीट ऐसे हैं जिनको रिजर्व रखा गया है। 6 सीट में चुनाव लड़ने को मिलती है। प्रचंड भागीदारी होने के बाद भी हमारा दुर्भाग्य है कि हम लोग छत्तीसगढ़ के लोग मात्र एक ही सांसद बना पाए हैं। छत्तीसगढ़ के हमारे वर्तमान सांसद जी हैं विजय बघेल जी, दुर्ग से लोकसभा सांसद हैं, भारतीय जनता पार्टी के ही हैं और अभी अखिल भारतीय कुर्मी क्षत्रिय समाज छत्तीसगढ़ के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं, भारतीय जनता पार्टी के हैं। लेकिन सभी नेता इनके कार्यक्रम में शिरकत होते हैं। कांग्रेस के अपने मुख्यमंत्री जी हैं, वो भी इनके कार्यक्रम में आते जाते रहते हैं और एक साथ इन लोगों का आपस में बैठना उठना मेलजोल है ही। अर्थात मेरा कहने का मतलब यही है भाई, जो एग्जाम्पल हमें छत्तीसगढ़ सिखा सकती है वो अदर राष्ट्र क्यों ना कर सकती है। हर राष्ट्र में यही मोनोपोली जो छत्तीसगढ़ की है ना, वो होनी चाहिए। पूरा स्टेट, जितने सारे स्टेट हैं जहां कुर्मी पॉपुलेशन अच्छी भागीदारी में है, और पूरे देश में कुर्मी समुदाय यही डिसाइड कर लें कि हम अपने नेताओं पर, हम अपने कुर्मी कम्युनिटी के नेताओं पर या कुर्मी कम्युनिटी के लोगों पर आपस में टीका टिप्पणी नहीं करेंगे, जितना हद तक हो सके कोऑपरेट करेंगे। तो भाइयों, उम्मीद है हमारी यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो। ज़्यादा अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और कुछ सजेस्ट करना हो या कुछ गलती हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाकर छत्तीसगढ़ के भाइयों तक पहुंचाइएगा, है ना भाइयों। जय कुर्मित्व, जय शिवाजी, जय जय सरदार, जय छत्तीसगढ़ वासी।
हर मराठी बालक है स्वराज का।